हेलो लर्नर्स, Metamorphosis में नागेंद्र आप सभी का स्वागत करता हूं और मैं हर बार की तरह आपके साथ मौजूद हूं फिर से एग्ज़ाम से पहले आपके हर प्लान को, आपकी जो हर मेहनत आपने की उसके कण कण को आप कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं अपनी सक्सेस में, इसके लिए Counselling Session के लिए। तो मैं जानता हूं कि ये काउंसलिंग बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ हमने पिछले कई लेक्चर्स ना पिछले कई एग्ज़ाम से हमने ये अपना एक लेसन लिया है कि हम कई गलतियां करके आते हैं। इस बार वो गलतियां ना हो, इसके लिए मैं आपके पास रोज़ कुछ Counselling Session लेके हाजिर हूँगा और जो आपने डिमांड रखी है कुछ स्पेशल यूनिट्स की, उसके इंपॉर्टेंट एमसीक्यू भी आएंगे और मेरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आएंगे, आप बेफिक्र रहिए। और मैं भले ही अपने बच्चों के साथ दो दो तीन तीन सेशन में रोज़ जुटा रहा हूँ इस बीच और आपको कम वक्त दे पाया हूँ, लेकिन आप भी मेरे सब लोग बहुत चाहने वाले लोग हैं और मेरे सब्सक्राइबर हैं, आपके प्रति भी मेरा कर्तव्य है। तो मैं ये पंद्रह, दस पंद्रह दिन आपके साथ खड़ा हूँ आपको गाइड करने के लिए और आपके लिए कई बिल्कुल एक्सट्रैक्ट किए हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाने के लिए। फिलहाल इस समय वक्त है काउंसलिंग का, और काउंसलिंग एक ऐसी चीज़ है जिसकी बहुत ज़रूरत है, क्योंकि मुझे पता है कुछ चीज़ें आपके जहन में घूम रही हैं इस समय। जैसे मैं कुछ स्पेशल चीज़ें जो आपके साथ हो रही हैं वो बताता हूँ, कुछ पर्टिकुलर चीज़ें। क्या आप सभी लोग लास्ट टाइम Nervousness के शिकार हो रहे हैं और जैसे जैसे एग्ज़ाम की डेट नज़दीक आ रही है नर्वस हो रहे हैं? क्या आप लोग अपने आप पे कॉन्फिडेंस खोते जा रहे हैं और इतना पढ़ने के बावजूद आपको ऐसा लग रहा है कि आप सब भूल रहे हैं और आपको कुछ भी याद नहीं और आपका जाने क्या होगा और आपका कॉन्फिडेंस कम हो रहा है? और सबसे बड़ा क्वेश्चन, क्या आप लोग कुछ ऐसा सोच रहे हैं कि औरों की तैयारियां तो बहुत बढ़िया हैं और, और लोग एक साल से, दो साल से, डेढ़ साल से, छः महीने से कर रहे थे, हम लोग चार महीने से कर रहे हैं, इस वाली चिंता से ग्रस्त हैं? या क्या आप पढ़ते पढ़ते बिल्कुल माइंड आपका सुन्न हो जा रहा है, सर दर्द हो जा रहा है, या आपको जो है बेसिकली कुछ पढ़ने का मन नहीं कर रहा, लैक ऑफ इंटरेस्ट है? या फिर आपको क्या बहुत ज़्यादा एग्जॉशन है, नींद है और थकान है, मानसिक तनाव है, मानसिक तौर पर थके हुए हैं और करने का मन नहीं कर रहा? या फिर क्या आप बार-बार इस बात को लेकर चिंतित हैं कि इस बार नहीं हुआ तो फिर कब होगा और होगा कि नहीं होगा, और भी कई। और इसके अलावा Polytechnique के Lecturer और आने वाले Lecturer और स्क्रीनिंग के बारे में भी बात करेंगे। लेकिन मेरे जो Counselling Session होंगे, क्योंकि वो डीप होते हैं और एनालिसिस वाले होते हैं और आपके पास भी इतना वक्त नहीं है, तो मैं हर रोज़ एक या दो क्वेश्चंस को आपके सामने लेके आऊँगा काउंसलिंग के। तो आज क्यों ना पहला क्वेश्चन उठाते हैं और इस बात पे बात करते हैं कि क्या हम सब लोग लास्ट टाइम Nervousness के शिकार हो रहे हैं।
अब आप कहेंगे what do you mean by last time nervousness? Last time nervousness का अगर आप शिकार हैं तो उसकी पहचान कैसे करेंगे? तो उसकी पहचान बहुत आसान है करना, क्योंकि मैं अपने बच्चों के साथ आ, हर हफ्ते Counselling Session करता हूँ और उन्हें समझाते रहता हूँ और उनको मोटिवेट करता हूँ, उनको तरीके बताता हूँ और उन्हीं सब चीज़ों से उभर के आता है जो मैं आपके सामने ला रहा हूँ कि कैसी कैसी चीज़ों से बच्चों को जूझना पड़ रहा है। लास्ट टाइम Nervousness की पहचान ये है कि आपने बहुत पढ़ा है, आपने अच्छी तैयारी भी की है, अभी पिछले महीने तक भी आप खुश थे, लेकिन जैसे ही ये महीना शुरू हुआ अगस्त का, आपको लगने लगा है कि आप सब भूल रहे हैं, आपको डेट्स याद नहीं, आपको ऑथर याद नहीं, आपको कुछ याद नहीं आ रहा। और अगर आप भी ऐसा कुछ सोच रहे हैं, कॉन्फिडेंस खोते जा रहे हैं, या आप कुछ क्वेश्चन बताना चाह रहे हैं लेकिन जब क्वेश्चन बता आंसर सोच रहे हैं तो आपके मन में एक क्वेश्चन आंसर आ रहा है लेकिन बाद में वो गलत कर दे रहे हैं और दूसरा बदल दे रहे हैं। ये सब चीज़ें कुछ लास्ट टाइम Nervousness की निशानियां हैं और जब भी सिलेबस देख रहे हैं तो आप नर्वस फील कर रहे हैं। तो लास्ट टाइम Nervousness से कैसे उभरा जाए, इस पे बात करेंगे। अब बात करते हैं कि लास्ट टाइम Nervousness हमें इतना पढ़ने के बावजूद भी क्यों हो रही है। ये आपको ही नहीं, ये जितने भी इंटायर Uttarakhand में या उससे बाहर लोग तैयारी कर रहे हैं, सब इस चिंता से ग्रसित हैं। क्यों? क्योंकि इट्स वेरी नेचुरल, ये एक नेचुरल चीज है जो लास्ट टाइम Nervousness होती है। अगर आप बचपन से लेके आज तक का दौर कंसीडर करें तो आप देखेंगे कि जब आप स्कूल में जाते थे और स्कूल के एग्जाम देते थे, चाहे बोर्ड के एग्जाम देते थे, चाहे कहीं, वहां भी आप इस Nervousness के शिकार होते थे। लेकिन यहाँ पर मामला स्कूल का नहीं है, यहाँ पर जिंदगी का मामला है, करियर का मामला है। तो इसको कैसे डील करेंगे? तो मैं कुछ एस्पेक्ट्स पे इसके लाइट डालता हूँ कि लास्ट टाइम Nervousness दो तीन तरीके से होती है। एक मेंटल इसका रीजन हो सकता है, ठीक है, दूसरा फिजिकल, और तीसरा साइकोलॉजिकल, और कुछ मायनों में आईक्यू रिलेटेड या स्पिरिचुअल भी हो सकता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि फिजिकली हम लास्ट टाइम Nervousness को हटाने के लिए क्या कर सकते हैं। देखिए, फिजिकल जो निदान है इसका लास्ट टाइम Nervousness हटाने के लिए, आप अगर मेरी बात मानेंगे आपकी लास्ट टाइम Nervousness तीन दिन में गायब हो जाएगी। आप मेरे हिसाब से फिजिकली अगर इसे हटाना चाहते हैं, फिजिकल रीजंस और फिजिकल कॉजेस की वजह से, आपको हर तरीके से इसमें प्रहार करना पड़ेगा, क्योंकि एक युद्ध है, ये एग्ज़ाम एक युद्ध है इस समय, इसलिए आपको हर हथियार इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो लास्ट टाइम Nervousness के लिए आप रोज मेरी बात मानिए, अगर ना करते हो तो देखिए आपके सर दर्द भी गायब हो जाएगा और, और भी चीज। तो सबसे पहले एक, आप रोज सुबह और शाम कम से कम 100-200 कदम चलते हुए लंबी लंबी ब्रीदिंग लीजिए और लॉन्ग ब्रीदिंग कीजिए, नेजल ब्रीदिंग, और मुंह से उसे छोड़िए और उस समय पॉजिटिव फील कीजिए और कुछ मत सोचिए। वो ब्रीदिंग काफ़ी लंबी होनी चाहिए, उसमें साउंड आनी चाहिए कुछ इस तरीके से।
बिल्कुल काम होते। अगर आप ऐसे कुछ ब्रीदिंग लेते हुए आठ, आप 10-12 मिनट घूमें सुबह और शाम बाहर छत में या आंगन में या कहीं पर भी, रोड पे भी घूम सकते हैं, तो आपके लिए ये लास्ट टाइम Nervousness के लिए एक बहुत अच्छी चीज हो सकती है। दूसरा, मेडिटेशन करिए। अगर मेडिटेशन का कोई तरीका नहीं आता, जैसे हमने विपश्यना वगैरह के किए थे, मैं आने वाले टाइम पे आपको जो मेरे ग्रुप में जुड़ रहा है Lecturers में, मैं फ्री विपश्यना सेशन भी आपको कराऊंगा और बच्चों ने किया है और बहुत ज़बरदस्त उनका प्रभाव है। विपश्यना सेशन कीजिए, नहीं तो आप म्यूज़िक सुनिए, बढ़िया म्यूज़िक पढ़ते पढ़ने के बीच में ब्रेक में आप म्यूज़िक सुनिए, इंस्ट्रूमेंटल सितार और बांसुरी का, और चाहें तो उसका भी सुन सकते हैं, सारंगी का, बहुत पावरफुल होता है। उसके नोट्स पे, लास्ट नोट्स पे फोकस कीजिएगा सुनते वक्त कि आखिरी आवाज़ क्या थी, और आपको थोड़ी देर में वेव्स फील होने लग जाएंगे दिमाग में। ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है। तीसरा, आप अपना पानी का इंटेक बहुत कम कर रहे हैं, वाटर इंटेक बढ़ाइए और एक वाटर बॉटल अपने बगल में रखिए और सिप लेते रहिए पढ़ते वक्त। दो, तीसरी, लास्ट टाइम Nervousness का एक सबसे बड़ा कारण जो आपको बता रहा हूँ, आप अगर नींद नहीं लेंगे, दिन पर दिन आप बेचैन होते चले जाएंगे। आपको भले ही लग रहा हो मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ और तीन-तीन बजे उठ रहा हूँ, दो बजे उठ रहा हूँ, कभी दिन भर बैठा हूँ, लेकिन नींद नहीं लेंगे तो लास्ट टाइम Nervousness बढ़ेगी, बेचैनी बढ़ेगी, दिमाग थका होगा। सरदर्द का कारण यही है, अवसाद और चिंता का कारण भी यही है। आपने, मैं बहुत लॉजिकल बात करता हूँ, बहुत प्रैक्टिकल। आपने सुना होगा कि लोग नींद ना आने की वजह से या नींद ना आने की वजह से बहुत परेशान रहते हैं और फिर लोगों से जो है आ, सेशन लेते हैं, गोलियां लेते हैं। तो नींद बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। और नींद के लिए आप क्या कीजिए कि आप अगर पूरा टाइम नहीं सोना चाहते, मान लिया आपका प्राइम टाइम रात को है और आपका मन रात को बहुत अच्छा लगता है, तो और आपको मैं कह रहा हूँ छः, साढ़े छः, सात घंटे की नींद पूरी चाहिए। अगर आपका रात को मन ज़्यादा लगता है, नहीं सो रहे हैं रात को ज़्यादा, तो दिन में दो घंटे सो जाइए, जिससे कि रात को चार पाँच घंटे से चल जाए। दिन में दो ढाई घंटे सो जाइए, जिससे रात को कम सो के चल जाए। लेकिन ब्रेक में लीजिए चाहे, लेकिन उस नींद का पूरा साइकिल पूरा कीजिए। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। ये इस बात को टालना नहीं आप, नहीं तो पूरी की हुई तैयारी पूरी ढह सकती है ताश के पत्तों की तरह। आप मेरी प्रैक्टिकल बातों को बिल्कुल इग्नोर मत कीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ सिर्फ पढ़ाता ही नहीं हूँ, मैं एक टीचर भी बनाता हूँ, एक इंसान भी बनाता हूँ, पर्सनालिटी भी बनाता हूँ, और साथ में उनको ये भी सिखाता हूँ कि किसी भी युद्ध को दो तीनों तरीके से प्रिपेयर कैसे किया जाए, मेंटली, फिजिकली और साइकोलॉजिकली।
अब आते हैं कि क्या और रीज़न है और हम क्या कर सकते हैं। ये तो फिजिकल थे, जिस तरीके से आप अपने को सपोर्ट कर कर सकते हो। अब आते हैं साइकोलॉजिकली और मेंटली आपको ग्रूमिंग के लिए क्या करना है जिससे लास्ट टाइम Nervousness हट जाए। पहले हम मेंटली आपको क्या प्रिपेयर प्रिपरेशन करनी है। ये लास्ट टाइम Nervousness स्किल इसलिए भी है कि आप बार बार सिलेबस देखते हैं और सिलेबस को देख के घबराने लगते हैं। तो पहली बात, फिजिकली रूप से सिलेबस आप साइड कर दीजिए, बहुत देख चुके हैं और बहुत आपको सब रट चुका है। सिलेबस को साइड कीजिए, सिलेबस को बार बार मत देखिए और अब आप जो आपने पढ़ा है उस पर विश्वास करना शुरू कीजिए, ठीक है, क्योंकि विश्वास ही इस सफलता को अब आपके आगे बढ़ाएगा। और वैसे भी अगर अभी आप नया चीज अगर आप पढ़ना लगेंगे तो आपको क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा Nervousness होगी और आप सोचेंगे ये मैंने नहीं किया, वो मैंने नहीं किया। दूसरा, लोगों से बात कम कीजिए, क्योंकि लोग, मैंने कहा था आप सन्यासी हो जाइए इस समय। अगर लोगों से बात करेंगे, लोग कहेंगे ये पढ़ा वो पढ़ा, ये नहीं किया, इसमें ये भी आया था, कोई कुछ डाल देगा मन में, कोई कुछ, और जितने इंटेक आपके दूसरों के टेंशन आपके दिमाग में कम आए वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपके Nervousness को सेव करेगा। So cut from the other world and be involve with your own study material. Third चीज, अपने आसपास अब कॉपियों और किताबों का ढेर कम कर दीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट। आपके पास कुछ आपके पर्टिकुलर नोट्स, कुछ पर्टिकुलर क्वेश्चंस की बुक, बुक, कुछ एमसीक्यू की किताबें या कुछ जो दो चार चीजें हैं उनको रखिए और बाकी ढेर हटा दीजिए। The moment you will remove that, your confusion and your nervousness will be, uh, you know, uh, down by 50%. Why? Because the moment you start, uh, looking around you and you start picking sometime randomly this book, that book, or that book, this book, and this creates, you know, confusion that I have a lot to do, I have a lot to do, what to do, how to plan, and so many things in your mind. These questions should be removed and deleted from your mind permanently. आपको इन क्वेश्चंस को हटाना है और आपको अपना लिमिटेड मटेरियल रखना है सामने और उसी पे करना है। तो जो तुम्हारा स्टडी मटेरियल है, जो तुमने अभी तक खूब पढ़ा है, अब उसी पे फोकस करो। इधर उधर की किताब, फला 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 किताब मत पूछिए। अगर आप उसी पे अटेंशन लेंगे, आपने बहुत अच्छा किया है, आप उसको पूरा करिए, क्योंकि उस मोमेंट की सोचिए ना कि अगर आपके पढ़ाई हुई में से एक क्वेश्चन वहां आया और आप प्रॉपर रिवीजन करने के वजह से उसे गलत करके आए और घर आके देखा कि आपने प्लान किया था कि लास्ट में ये कॉपी पढ़ूंगा लेकिन आपने नहीं पढ़ी, तो क्या होगा आपके दिल पे? आपने क्यों नहीं पढ़ी? क्योंकि आपने चारों ओर की किताबें देखी तमाम लोगों के कहने पे। आप उसको पहले देखिए जो आपने इतनी मेहनत से तैयार किया है।
तो आपको कॉन्फिडेंस बढ़ने लगेगा, आपकी Nervousness जाने लगेगी, क्योंकि जो आपने तैयार किया है उसको आपको इंपॉर्टेंट है कि आप उसको पूरी तरह ग्रैब कर लें। Have a vice like grip over that material, ठीक है। ये मेंटली आपको करना है प्रिपेयर होने के लिए कि अपने आसपास कम कर लें लोड और अपनी चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करें। मैं बहुत प्रैक्टिकल चीज़ें बताता हूँ, उससे ही आपका समाधान हो जाएगा। नींद लेना, ब्रीदिंग, पानी, ये सब बहुत प्रैक्टिकल चीज़ें हैं, ठीक है। और ये खासकर मटेरियल हटाना अपने आसपास, फोकस करना, चीज़ों को हटाना, सोशल मीडिया से कट करना, लोगों से फ़ोन से दूर रहना, लोगों से बात कम करना, this all will focus your entire energy on your goal and task and that is very essential, ठीक है। अब आते हैं और क्या, अब साइकोलॉजिकली हमें क्या करना है। साइकोलॉजिकली आपको एक ही राग अलापना होगा जो बहुत ज़रूरी है, बी वेरी पॉजिटिव और have faith on your studies and अपने माइंड को पॉजिटिव कमांड देनी शुरू करनी है। पॉजिटिव कमांड का मतलब रियल में पॉजिटिव, और पॉजिटिव कमांड का मतलब उसमें नहीं नाम का शब्द आप रिमूव कर दिए, पूरी तरह से पकड़िए और साइड रिप्लेस कर दीजिए with yes and I can do and all the positive thoughts. मैंने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि आप जरा सोचना शुरू कीजिए कि जैसे ही आप किसी चीज पे सोचते हैं मेरा होगा या नहीं होगा या मैं कर पाऊंगा या नहीं, तो इसमें नहीं बहुत शब्द इन्वॉल्व है। और माइंड के बारे में मैं अपने सारे motivation सेशन में, चाहे कॉर्पोरेट में हो चाहे कहीं भी हो, उन सब सेशन में कहते आया हूं कि the mind has a very peculiar tendency, उसकी बहुत एक अलग आदत है। वो ये आदत है कि it grabs your own commands and start working on that. ये कंप्यूटर से भी फास्ट है। जैसे ही आपने कोई कमांड दी, ये उसको पकड़ता है और उस पर बहुत सीरियसली वर्क करना शुरू कर देता है। That's why there is a famous quote कि if you think you can और you can not, in both the cases you are quite right. अगर आप सोचते हैं कि आप कर सकते हैं या फिर आप सोचते हैं आप नहीं कर सकते हैं, दोनों ही केस में आप बिल्कुल सही हैं। क्योंकि अगर आप सोचते हैं कर सकते हैं तो माइंड उसको लेगा और करेगा। अगर आप सोचते हैं नहीं कर सकते, माइंड वही लेगा और वही करेगा। तो आपने अब साइकोलॉजिकली अपने माइंड से निगेटिव ना और शक की कमांड को हटाना है और उसे रिप्लेस करना है पॉजिटिव वर्ड से। क्या मैं इस बार निकल पाऊंगा? अगर नहीं निकला तो इसको रिप्लेस करना है, मैं इस बार पक्का निकलूंगा क्योंकि मेरी तैयारी अच्छी है और मैं अपनी पूरी ईमानदारी के साथ तैयारी कर रहा हूं और सर ने जैसा कहा है मैं फॉलो कर रहा हूं। Have faith on your mentor, ठीक है। और अगर मैं कुछ बता रहा हूं उस पर फेथ करिए तो आपको रिजल्ट दिखने शुरू होंगे। लोगों ने किए हैं, नौकरियां छोड़ दी भाई, और नौकरियां छोड़ दी जहां खाने के फाके हैं, लेकिन छोड़ दिया, but they are now confident, उन कॉन्फिडेंस गेन किया है। सोचिए कि उन्होंने अंधे तरीके से फॉलो किया उन चीजों को और now they are at the peak and I am watching them as toppers और एज exam क्रैकर्स। ऑलराइट। दूसरा, कि आप इसको रिप्लेस कीजिए पॉजिटिव कमांड से। कहीं मेरा नहीं हुआ तो इसको रिप्लेस कीजिए, इस बार मेरा अवश्य होगा। क्यों? क्योंकि मुझे अपने आप पे यकीन है, अपनी तैयारी पे यकीन है। पिछली बार से मैं बहुत अच्छा कर रहा हूँ या कर रही हूँ और इस बार मेरा पक्का होगा। कहीं आ, मैंने जो पढ़ रही हूँ उससे नहीं आया तो वो वाली यूनिट से जो मैं पढ़ रही हूँ उससे ही आएगा। कहीं दूसरे दूसरे लोग पढ़ रहे होंगे और मेरा मैंने वो नहीं पढ़ा तो जो मैं पढ़ रही हूँ उससे आएगा, जो मैं पढ़ रहा हूँ उससे आएगा। जो दूसरे लोग पढ़ रहे हैं इस बात की भी गारंटी नहीं कि वही आएगा। तो जो मैं पढ़ रहा हूँ वो भी आ सकता है। अगर मैं तैयारी ईमानदारी के साथ कर रहा हूँ तो डेस्टिनी मेरे साथ रहेगी, डेस्टिनी मेरा साथ देगी। तो अगर आपको खुद को इतने बढ़िया वर्ड आप देने लगे, so think about that how it is going to react. It is going to react on your own words, to your conscience, to yourself. और अगर ये वो रिएक्ट करता है तो जाहिर सी बात है कि आपको ये पक्का ले जाने वाला है। मोटिवेशनल चीज़ें देखिए, मोटिवेशनल कोट पढ़िए, मोटिवेशनल थॉट सुनिए। मैंने इतनी motivationalvideo डाली, एक एक करके सब देख डाली। मैंने एग्जाम को क्रैक करने के, एग्जाम के दिन क्या करना है क्या नहीं करना है, सब तरीके डाले पिछली बार भी, वो हमेशा वर्किंग है because they are very research topic. मैं ऐसे ही आपके सामने कोई बात नहीं लाता हूं, जब मैं लॉजिकली उसको टेस्ट कर लेता हूं और वो पूरा कसौटी पे खरे उतरते हैं तो लाता हूं, रिजल्ट की कसौटी पे, लोगों की कसौटी पे, और बच्चों को उससे फायदा होता है तो लाता हूं। तो आपको लास्ट टाइम Nervousness हटाने के लिए दो तीन चीजें करनी होंगी और बेफिक्र रहिए। मेरे पास बहुत फोन आ चुके हैं, बहुत सारी हैं, Polytechnique भी शुरू होगा, Lecturer भी शुरू होगा, लेकिन जो जिम्मेदारी मैंने उठाई है एलटी बच्चों के लिए उसकी कीमत पे नहीं। एलटी के जो बच्चे हैं उनको लास्ट तक, लास्ट दिन तक पूरा गाइड करूंगा, उसके बाद Polytechnique और Lecturer शुरू करूंगा। उसके बाद आप मेरे ग्रुप में जुड़ते रहिए, नीचे ग्रुप दिया Polytechnique का, स्क्रीनिंग, screening Lecturer का, Lecturer English का, आप जुड़ते रहिए और बहुत अच्छी उद्घोषणाएं आएंगी। किसी भी बहकावे में ना आए, ये यूट्यूब की दुनिया है, वर्चुअल दुनिया है। डेमो देखिएगा और सब कुछ देखिएगा और फिर उसके बाद जो है आप एडमिशन लीजिएगा। और मैं ऐसे ही कुछ Counselling Session रोज रोज आपके साथ लेके आऊँगा। आज मैंने लास्ट टाइम Nervousness पे बात की है और कल हम बात करेंगे कि जो ये डर है कि अगर मैं नहीं निकला दूसरे ज़्यादा बेहतर तैयारी कर रहे हैं, एक इस पे बात करेंगे। और तीसरा कि मैं मेरे जो अचानक से लैक ऑफ इंटरेस्ट हो गया या फिर सर में दर्द होता है या परेशान है, तो ये दो तीन चीज़ों पे कल के Counselling Session में बात करेंगे। और साथ ही साथ एक दिन की दो वीडियो भी आ सकती है, आप देखते रहिएगा, क्योंकि मैं इस काउंसलिंग के साथ आपके साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी शेयर करने वाला हूं, खासकर जिस यूनिट की बच्चों ने डिमांड की है, शायद फाइव सिक्स सेवन। और उसके अलावा मैं उस बात की भी जो है शेयर करने वाला हूं जो ग्रामर के मेरे क्वेश्चन हैं और जो आजकल मेरे सेशन चल रहे हैं उसके कुछ झलकियाँ आपके सामने पेश करूँगा और उससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
क्योंकि यहाँ अगर आप लोग एक घंटे की वीडियो देख सकते हैं तो मुझे डालने में कोई हर्ज नहीं है। मुझे लगता है कि कहीं आपको ये ना लगता हो कि इतनी बड़ी क्लास कैसे देखेंगे, तो आप अपने कमेंट में लिखिएगा। अगर आप एक डेढ़ घंटे दो घंटे की क्लास देख सकते हैं तो मैं जो करवा रहा हूँ इंपॉर्टेंट वो आपके साथ भी शेयर कर सकता हूँ। बाकी मैं आपके साथ बना हूँ, आप ये मत सोचिएगा कि मैं कहीं चला गया या फिर गायब हो गया। आपके साथ बना हूँ, आपके बारे में ही सोच रहा हूँ, आपके बारे में ही रिसर्च कर रहा हूँ। और लेकिन जो बच्चे मेरे पे जुड़े हैं, मेरे पे फेथ किया है, उनके साथ बिल्कुल संघर्षरत हूँ, दिन रात एक कर रहा हूँ। आप उनसे पूछ सकते हैं। बस ऐसे ही बनाई रखिए अपना प्यार, और रोज़ आप वीडियो से आपसे मुखातिब होऊंगा और तब तक मैं आपसे विदा लेता हूँ। लेकिन भूलिए मत, आप ही मेरी इंस्पिरेशन है और आप इसे सब्सक्राइब कीजिए और सारे लोगों से शेयर कीजिए। ये केवल इंग्लिश का मामला नहीं है, जितने भी सब्जेक्ट वाले हैं इस Counselling Session को देख सकते हैं। Thank you, have a nice day and keep smiling, be relaxed, be focused, feel very light, and always whenever you feel demotivated, just click on motivationalvideo in the playlist of Nagendra's METAMORPHOSIS and you will be boosted up. Okay, thank you, have a nice, have a nice day. Thank you.